आइए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। इस वीडियो में मैं सिखाने वाला हूँ माफ़ी मांगने के कई तरीके, सॉरी बोलने के कई तरीके। सो गाइज मेरा पहला सेंटेंस है, मुझे माफ़ करो, I am sorry. क्या बोलते हैं हम लोग? I am sorry. इसे इंग्लिश में बोलते हैं I am sorry.
यह सब मेरी गलती है।
इसे इंग्लिश में बोलेंगे।
It's all my fault.
Next वाला है, आइए देखते हैं।
इसके लिए मुझे माफ़ करें।
इसका इंग्लिश होगा,
I am sorry for this. इतना गुस्सा ठीक नहीं है। This much anger is not good.
इसे इंग्लिश में बोलेंगे,
This much anger is not good. इस बार मैंने तुम्हें माफ़ किया।
इसका इंग्लिश होगा,
I forgave you this time.
इसे इंग्लिश में बोलेंगे I forgive you this time. Next वाला है, मुझे मेरी गलती का एहसास हुआ, आई रियलाइज्ड माई मिस्टेक, यानी मुझे मेरी गलती का एहसास हो गया है। इसे इंग्लिश में क्या बोलेंगे? आई रियलाइज्ड माई मिस्टेक। अगला वाला है, मुझे पता नहीं था तुम्हें दुख पहुंचेगा। इसे इंग्लिश में बोलेंगे I had no idea it would hurt you. क्या बोलेंगे? I had no idea it would hurt you. Next वाला है, अगली बार ऐसा नहीं होना चाहिए। इसे इंग्लिश में बोलेंगे this should not happen next time. Next वाला है, मैंने बेवकूफ़ी की, how stupid of me. क्या बोलेंगे इसे इंग्लिश में? How stupid of me. एक और तरीका माफ़ी मांगने का, डायरेक्टली बोलते हैं हम माफ़ कीजिए, फॉरगिव मी। क्या बोलते हैं? फॉरगिव मी, या I am sorry भी बोलते हैं। एक और है, मैं बहुत क्षमा प्रार्थी हूँ, I am awfully sorry. अक्सर हम ये बोलते हैं कि मैं माफ़ी मांगना चाहता हूँ, मैं क्षमा प्रार्थी हूँ, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो। क्या बोलते हैं? I am awfully sorry. इतना गुस्सा ठीक नहीं है। इसे इंग्लिश में बोलेंगे this much anger is not good. क्या बोलेंगे? This much anger is not good. Next वाला है, मैं माफ़ी मांगता हूँ। इसे इंग्लिश में बोलेंगे आई अपोलोजाइज। क्या बोलेंगे? I apologise. Next वाला है, माफ़ कीजिएगा मैंने ध्यान नहीं दिया। अगर आप किसी से अचानक टकरा जाएं तब ये इसका इंग्लिश बोल सकते हैं आप, sorry I was negligent, sorry I didn't notice. दोनों ही तरीका आसान है, आप बोल सकते हैं, इजी है, आप बोलिए। सो गाइस आपको वीडियो कैसा लगा? वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में बताएं आपको वीडियो कैसा लगा।